Good morning. So Uttar Pradesh का मॉपअप में कितनी सीट्स अवेलेबल हैं इसका आईडी आप डायरेक्टली देख सकते हैं। अ, मैं हमेशा कहता हूँ कि ये आपको पता चल जाएगा क्योंकि अब ये पहले था अलॉटेड, अब आगे एडमिटेड, राइट। और इससे आप देखिए हम बना सकते हैं मिलके, लेकिन चूँकि ये सुबह सुबह आया है तो मैंने कहा मैं आपको लाइव दिखा देता हूँ और फिर आप खुद ही चेक कर सकते हो। और जैसा कि हम जानते ही हैं कि वी विल गो एंड पहले वो देखते हैं कि जो कि भाई काम की है, ये तो सरकारी ऊपर हो गया, तो let's start from private, right. और प्राइवेट में हम ऑर्डर से भी चल सकते हैं या हम देख सकते हैं जो सबसे लेट से बेस्ट कॉलेज है एस आर एम बरेली, उसमें एक भी सीट खाली नहीं है, एक भी, ठीक है। वन फिफ्टी वन फिफ्टी ज्वाइन कर चुके हैं और ये लिस्ट अगर अभी आई है तो आप समझ जाइए कि किसी ने विड्रॉ नहीं करा, कुछ नहीं करा। तो S M Bareilly, S R M Bareilly में है ज़ीरो सीट्स, ओके। उसके बाद जो नंबर टू फेवरेट है शारदा, शारदा में भी दिखेंगी आपको सीटें, एक सीट। तो एस आर एम बरेली में ज़ीरो, शारदा में एक सीट, ओके। सो भारती देख लेते हैं और मतलब आप खुद भी देख सकते हैं, इसको लंबा नहीं खींचूंगा मैं। और पर, पर्पज़ यही था कि होम पेज पे आपको दिख जाएगा। मेन बात वही है कि जितने भी ये टॉप कॉलेज हैं इससे आपको आइडिया लग जाता है कि, और सबसे बड़ी बात वही है, देखिए जो मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि ना उत्तर प्रदेश शायद out of all the India, क्योंकि उत्तर प्रदेश में जो काउंसलिंग के रूल हैं, चाहे वो सीट रेजिग्नेशन के हैं, बाकी हर जगह, जैसे मेरे कई स्टूडेंट्स ने हरियाणा में राउंड टू में ज्वाइन कर लिया, प्रॉपर ज्वाइन किया, और फिर अचानक से उनको एमसीसी में अच्छा अलॉटमेंट हो गया और वो राउंड तीन में, और वो वापस आके उन्होंने हरियाणा का राउंड टू अभी रिज़ाइन करा, उनका कुछ भी नहीं कटा, खाली एक लाख रुपए के डिपॉजिट के। बट जो उत्तर प्रदेश होता है वो बहुत पैसे काटता है, और so I think only state in India जो बहुत ज़्यादा पैसे काटता है। आपको वो रूल याद होगा कि राउंड टू के चॉइस फिलिंग से दो दिन पहले दे दोगे तो पचास परसेंट कटेगा, राउंड टू और राउंड थ्री के बाद दोगे तो सौ परसेंट पहले साल की फ़ीस कटेगी। तो पहले साल की फ़ीस तो बहुत होती है, आधी फ़ीस भी छः आठ लाख रुपए होती है। तो ये फ़र्क होता है। पांच सीटें आपको मिल रही हैं सुभारती में। देखिए जहां हम चालीस पचास तीस चालीस की, और भाई मैं हमेशा कहता हूँ लॉजिक समझिए कि क्यों हरियाणा में सीट्स अवेलेबल हैं सबसे ज़्यादा। अगर मैं नॉर्थ की बात करूं, क्योंकि एनआरआई सीट कन्वर्ट हुई नॉर्मल में, तो जो मेजोरिटी सीटें आपके सामने आ रही थी वो बिकॉज ऑफ एनआरआई आ रही थी, राइट। थोड़ा सा भटक रहा हूँ मैं, पर्पस मेरा ये रहता है कि आप थोड़ा बहुत सीख भी जाएँ जो मेरे क्लाइंट नहीं भी हैं, ताकि वो आप फ्रॉड एजेंटों के चक्कर में पड़ के खाम खा में बहुत सारे पैसे या अपना करियर ख़राब ना करें। तो देखिए हरियाणा के प्राइवेट कॉलेज में अगर इतने नंबर आ रहे हैं तो उसके मेजोरिटी आप देखोगे कि वो इस कॉलम से निकलते हैं जिसको कि हम एनआरआई बोलते हैं। तो सोलह सीटें आपको साधुपुर में आ गई नई, अल्फला में बारह आ गई, एसजीटी में चौदह आ गई, वर्ल्ड में ग्यारह ग्यारह, आदेश में छः। आदेश में एक्चुअली इस बार तीन चार लोगों ने एनआरआई में भी अलॉटमेंट कराया है। मेरा ये क्लाइंट था बिकॉज हरियाणा में एनआरआई की फ़ीस भी बड़ी रीजनेबल है, तो मतलब कि एक एक करोड़ का पैकेज ही पड़ता है आपको। तो जिसके नंबर कम है और एनआरआई के पेपर्स हैं तो आपको बहुत सस्ते में हरियाणा में सीट मिल जाती है एनआरआई में। तो दिस इज़ द रीज़न कि लोग हरियाणा को प्रेफर करते हैं for NRI admission, specially जो ये नॉन एसजीटी है, क्योंकि बाकी जो हरियाणा स्टेट के अंदर मतलब बी डी शर्मा में आते हैं। कमिंग बैक टू अपना उत्तर प्रदेश, तो सुभारती क्लियर हो गया। रोहिलाखंड जो कि चौथा फेमस कॉलेज है, उसमें आपको मिल रही हैं चार सीटें, तो रोहिला खंड में भी हो गई चार सीटें, ठीक है। इसी तरह से आप देखिए सरकारी में फिर भी लोग छोड़ सकते हैं, क्योंकि सरकारी में तो पेनल्टी क्या है राउंड टू के बाद। इवन सरस्वती हापुड़ टाइप का हम कॉलेज अब देखेंगे जिसमें कि हमें याद हो सीटें ऐड हो गई थी राउंड टू में, पर कोई फ़ायदा नहीं। तो सरस्वती हापुड़ में भी छः सीटें बची, राइट। दो सौ चौवालीस तक आ गया ना, टू फिफ्टी टोटल सीट्स हैं, कितनी बची? छः सीटें। उसके मुकाबले आई थिंक जो मुझे सबसे ज़्यादा जो हम हमेशा कहते हैं, क्यों? क्योंकि तीर्थांकर की जो नॉर्मल सीट्स हैं, जो ओरिजिनल नॉर्मल थी, वो पिछहत्तर में से इकहत्तर की हो गई रिपोर्टिंग, दैट मीन्स चार बची हुई हैं TMU में चार, राइट, जो नॉर्मल TMU है। लेकिन सबसे ज़्यादा आपको क्या TMU देता है? जैन माइनॉरिटी। और फिर से समझते हमेशा कि चूंकि ये राउंड तीन में ही कन्वर्ट होगी तो सत्रह रिपोर्ट हुए हैं, तो पचहत्तर माइनस सत्रह, फिफ्टी एट सीटें अभी आपको तीर्थांकर महावीर में टोटल सिक्सटी टू सीट्स अवेलेबल हैं। तो सबसे ज़्यादा जो दो सौ तीस, दो सौ चालीस, दो सौ पचास नंबर के स्टूडेंट्स हैं पर एक करोड़ पाँच लाख का पैकेज खर्च कर सकते हैं। फिर लोग ना पूछते हैं सर सेम लॉजिक ईरा में क्यों नहीं लागू हुआ कि वहाँ पर तो इतने पूरी की पूरी पचहत्तर रिपोर्टिंग हो गई है मुस्लिम माइनॉरिटी की, जैन माइनॉरिटी में इतना कम क्यों होता है? तो देखिए यही वजह है कि क्यों सुभारती बुद्धिस्ट माइनॉरिटी बनना चाहता था, क्योंकि मुस्लिम माइनॉरिटी गिने चुने कॉलेज हैं पूरी इंडिया में, जैन तो खैर उससे भी कम है, बट वही बात है। देखिए जैन जो है उनका कोई ऐसा तो है नहीं कि मैंने जैन माइनॉरिटी में पढ़ना है तो किसी जैन की जगह चार सौ नंबर है तो जॉली ग्रांट जाएगा, किसी के पाँच साढ़े पाँच सौ नंबर है तो कस्तूरबा जाएगा या एक्सेट्रा एक्सेट्रा। वेराज मुस्लिम्स थोड़ा सा प्रेफर करते हैं, जितनी मेरी समझ है, विद ड्यू रिगार्ड्स कि मुस्लिम माइनॉरिटी कॉलेज में जाएं। तो आपको अल-फलाह में, इरा में, इंटीग्रल में, वही पूरे नॉर्थ की बात करें तो राजस्थान में तो कोई भी नहीं है, यूपी में है ये चार, और हरियाणा में एक हो गया अल-फलाह, उत्तराखंड में एक भी नहीं है। तो फिर ये जो पूरा एरिया क्षेत्र हो जाता है इतना बड़ा, और इवन साउथ के भी कुछ लोग महाराष्ट्र साइड से भी they prefer to come to Muslim minority, they feel more comfortable. तो उसकी वजह से मुस्लिम माइनॉरिटी की सीटें भर जाती हैं, चाहे वो महंगे भी कॉलेज हैं, क्योंकि एक तरह से प्रेफरेंस होती है। और मेरे भी जो क्लाइंट्स होते हैं वो कोशिश करते हैं पहले ये मिल जाएं, इनमें से कोई नहीं मिला तो कुछ और ले लेंगे। बट इसके मुकाबले जैन्स वो तो यहाँ वहाँ निकल गए, वो मतलब TMU, ये तो उनका है नहीं कि सिर्फ हमें TMU में ही पढ़ना है या हमें खाली एस के बी एस वडोदरा में पढ़ना है, राइट। तो उतना मतलब क्रेज उसके लिए नहीं है। तो मेरे ख्याल से इंटीग्रल का भी पूरा, इंटीग्रल में फिर भी देखिए हाँ पूरी सीटें ख़त्म है, देखिए जो खासकर माइनॉरिटी वाली हैं। इरा में नॉन माइनॉरिटी में एक आध खाली हुई, ये तो मेरा एक क्लाइंट था कंफ्यूज्ड, जब रिपोर्टिंग अलॉटमेंट हो गई तो ज्वाइन नहीं करा, तो इसलिए मुझे पता था कि कम से कम एक सीट तो खाली आएगी, टोटल तीन आ गई हैं। तो ईरा में नॉन में टोटल तीन सीटें हैं, मिल ये किसी को भी सकती है because this these are technically open seats. और देखिए राउंड तीन में भी मैं आपको बता दूं, जब ऑनलाइन भी चल रहा होगा तो पहला तीर्थंकर महावीर में भी जो सीटें अट्ठावन, अगर अभी भी कोई जैन भर देगा फॉर्म यूपी का राउंड तीन का, तो पहले उसको सीट मिलेगी, चाहे उसके एक सौ चालीस नंबर हो, और आपके पाँच सौ है तो आपको नहीं मिलेगी। लेकिन जब दो राउंड तक जैन नहीं आए तो अब अब क्यों आएंगे और कहाँ कब तक इंतज़ार कर रहे होंगे। एक आध एक आध आ गया तो बात अलग है, ठीक है। लेकिन जो इंटीग्रल नॉर्मल सीट है उसमें दो अवेलेबल है, तो टोटल समझ लीजिए ईरा प्लस इंटीग्रल में पांच अवेलेबल हो गई हर बंदे के लिए। हमने राउंड टू में देखा ही था कि एफ एच जैसे कॉलेज में भी हंड्रेड परसेंट अलॉटमेंट हो गई थी और रिपोर्टिंग भी हंड्रेड परसेंट है, पर वही देखिए ग्यारह लाख उनतालीस हज़ार रैंक, तो <clears throat> सबको सीट मिल जाती है। यही फ़ायदा रहता है, यही कारण रहता है कि क्यों लोग इसमें आ जाते हैं। और इवन जो नॉन मुस्लिम था एफ एच, अलॉटमेंट हुई थी पूरी पिचहत्तर, छः सीटें खाली हैं। यहाँ यहाँ पर भी देखिए कुछ मुस्लिम्स भी होंगे इसमें, ऐसा नहीं होता कि मुस्लिम्स को नहीं मिल सकती, पर चूँकि मुस्लिम्स ने मुस्लिम माइनॉरिटी प्रेफर कर लिया तो यहाँ पर आपको हमेशा हमें ज़्यादातर नॉन मुस्लिम दिख रहे हैं। वही देखिए सात लाख सवा सात लाख लाख रैंक के लोग, तो वही पाँच छः पाँच छः आप देख रहे हैं एवरेज जो एक कॉलेज में आती हैं। अदर देन तीर्थंकर महावीर। अब थोड़ा सा रैंडमली देखते हैं वरना तो समय बहुत हो जाएगा। हिंद सीतापुर थोड़ा सा बस, ताकि आपको वही देखिए पूरी डेढ़ सौ ख़त्म है, करेक्ट। तो टोटल आप देखेंगे तो मैं हमेशा कहता हूँ कि उत्तर प्रदेश के भरोसे बहुत ज़्यादा मत रहिएगा, because of the resignation rule. जिसको भी सीट मिलती है वो बहुत सोच समझ के ही भरता है। तीन आएगी टी प्रसाद में, तो ऐसा नहीं है कि बहुत सारी सीटें आने वाली हैं।
एक सीट आ गई वरुण अर्जुन में। तो टोटल मतलब अगर इकतीस कॉलेज हैं तो हम सेफली कह सकते हैं कि अगर बस एक जो एक्सेप्शन है बासठ सीटों का जैन मनल्टी, उसके अलावा दो चार पाँच, दो चार तीन चार, मतलब एवरेज तीस कॉलेजों में हम एवरेज तीन चार पकड़ लें तो एक सौ बीस और साठ इसमें एक सौ अस्सी से एक सौ नब्बे सीटें इस समय हमें अवेलेबल है उत्तर प्रदेश में, क्योंकि इतना बड़ा बड़ा स्टेट है <clears throat> जिसके मुकाबले हरियाणा में डेढ़ सौ या राजस्थान में छः सौ है। और राजस्थान में आपको समझा ही चुका कि वहाँ पर क्या था कि जो कि पहले दो राउंड क्लोज स्टेट थे, महंगी फीस और महंगी फीस में कैटेगरी रिजर्वेशन, तो सीटें राउंड थ्री में आती हैं। तो इसलिए राजस्थान हरियाणा में आपको ज़्यादा सीटें नज़र आ रही हैं। उत्तराखंड में भी थोड़ी बहुत सीटें थी, छः ग्यारह थी जौली ग्रांट और गुरु राम राय में। गौतम बुद्धा तो वही था, देखिए राउंड टू में अलॉटमेंट हुई, जब लोग <laughs> रिपोर्ट करने गए तो वहीं से वापसी आ लिए। मुझे कईयों का फ़ोन आया कि सर आपका वीडियो बिल्कुल ठीक था रिगार्डिंग सुभारती। इसी तरह देखिए टॉप कॉलेज से तो मेरे को डाउट है, हम सरकारी में चेक कर सकते हैं कि भाई अगर कोई भी सीटें गवर्नमेंट कॉलेज में अवेलेबल हैं और पीडब्ल्यूडी की तो हमेशा ही रहती हैं, तो अगर आप इस तरह से देखेंगे तो देखिए सौ सौ सीटें हम पकड़ के चले तो कई जगह सरकारी सीटें अवेलेबल हैं, क्योंकि सरकारी फिर भी लोग रिपोर्ट नहीं करते ना, ठीक है अलॉटमेंट कराई नहीं गए, तीस हज़ार रुपये ख़राब होंगे, दो लाख और तीस हज़ार में फ़र्क होता है ना। और दूसरा ये है कि अलॉटमेंट के बाद भी छोड़ दिया, पूरी फीस ले ली तो भी हमारा क्या ही नुकसान हो गया। तो वो उसकी वजह से आप देखते हैं सरकारी में फिर भी सीट्स वेकेंट हैं, बट सरकारी में भी मोस्टली आपको मिलेंगी सीट्स जो कि पीडब्ल्यूडी की सीट्स बची हुई थी, जो अब कन्वर्ट होकर नॉर्मल सीट बन जाएंगी। ठीक है, सो ये है। और वही मैं कहता था कि जो उस मार्क्स के लोग हैं, बट राउंड तीन में चूँकि अब ना काफ़ी लोग काफ़ी जगह सीट्स ले चुके हैं, उत्तर प्रदेश में अपग्रेड अलाउड नहीं है, ये अच्छी बात है विज़ हरियाणा या उत्तराखंड, तो उन्हीं को सीट मिलेगी जिसको फ़िलहाल यूपी में नहीं मिली है। और पॉसिबिलिटी है कि हाँ सरस्वती उन्नाव में बहुत सीटें अवेलेबल थी भाई, ये मुझे हाईलाइट करना था, मैं भूल गया। तो 150 में से 113 सीटें अलॉटमेंट हुई है या रिपोर्ट हुई है, तो 37 सीटें अवेलेबल हैं सरस्वती उन्नाव में। जबकि ये बात भी सच है कि एनसीआर उन्नाव और वेंकटेश्वर गजरौला, जो मैंने शुरू में भी लिखा था कि मेरे हिसाब से वो रेड फ्लैग रहते हैं, as well as F H Agra जो बिल्कुल ही रेड फ्लैग है कि जहाँ पर जाना मतलब अपने आप को आप चैलेंज कर रहे हो। और लेकिन फिर भी देखो लोग जा, जाते ही हैं। वेंकटेश्वर गजरौला ने तो सीटें बढ़ा भी ली हैं और फिर भी वहाँ लोग पहुँच गए हैं। देखिए वेंकटेश्वर गजरौला में क्या चल रहा है।
क्योंकि उसको तो नई सीटें भी मिली थी ना, तो बारह सीटें गजरौला में अवेलेबल हैं। तो जो कम नंबर वाला है और जिसको ये है कि MBBS की डिग्री लेनी ही लेनी है, देखिए जब तक ये बैच लागू है तब तक आपकी डिग्री आपको पक्का मिलेगी, पढ़ाई आपकी पूरी ख़त्म की जाएगी, तो आप भर सकते हैं। आई थिंक कम मार्क्स के लिए अभी आखिरी होप है, क्योंकि बजट कम रहता है, तो वही रहता है कि अगर आप 200 की रेंज के बच्चे हैं और आपको लगता है कि भाई मेरा काम 70 लाख तक में हो जाए, तो पूरे हिंदुस्तान में हरियाणा और यूपी ही दो आपको ये स्टेट्स हैं, और ये वेंकटेश्वरा, गजरौला और सरस्वती उन्नाव जैसे ही कॉलेज हैं जो आपको वो बेनिफिट या वो ऑप्शन प्रदान करते हैं, राइट। तो अब तो खैर रजिस्ट्रेशन तो ख़त्म हो चुकी है, आज शाम से चॉइस फिलिंग चालू हो जाएगी, तो उसके हिसाब से फिर आप देखिए। और अभी भी आपको हमारी कोई हेल्प चाहिए, सपोर्ट चाहिए, you know the process, 9643362320 पे आप फ़ोन करके <clears throat> फ़ोन या face to face meeting arrange कर सकते हैं। फ़ोन मीटिंग का रहता है चार्जेस ढाई हज़ार, फेस टू फेस का पाँच हज़ार। और उसके बाद अगर आप हमसे पूरी काउंसलिंग कराते हैं तो इस समय हमने एक फ़्लैट प्राइस कर दिया, क्योंकि अब तो लास्ट दिन बचे हैं, तो we are charging forty thousand rupees for our counselling service to get you the seat. और ये ढाई और पाँच हज़ार भी उन्हीं चालीस हज़ार में एडजस्ट हो जाएंगे। ओके, आपका दिन शुभ हो, नमस्कार, <clears throat> बाय बाय, टेक केयर।